Question number three, question number three क्या है बच्चा? Two numbers are respectively twelve is to one by two percent and twenty five percent more than a third number. देखो कोई थर्ड नंबर है जिसका ये कितना है, twelve is to one by two percent ज़्यादा है, और जो सेकेंड नंबर है वो क्या है, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा है। अब ये क्या कह रहा है आपको बताना, find what percent is first number of the second number. Yes बेटा, find what percent is first number of the second number, आपको यहाँ पे बताना है। देखो हमने ऐसा क्वेश्चन हमारी exercise 8A में किया था, जिसमें सिर्फ ये नहीं मोर देन ये केसेस तो नहीं था, बट ये था कि फर्स्ट का सेकंड से PERCENTAGE बताना था। आपको पता है अगर फर्स्ट नंबर दिया है तो फर्स्ट को न्यूमरेटर पे रखते हैं एंड सेकंड को किस पे रखते हैं, डिनोमिनेटर पे, और PERCENTAGE में बताना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। बिल्कुल यही फॉर्मूला यहाँ पे हिंट में आपको गिवन है, है ना। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अगर कंपैरिजन थर्ड नंबर के साथ हो रहा है तो आप एक थर्ड नंबर लोगे, जैसे let the third number be hundred, हमने हंड्रेड ले लिया क्योंकि PERCENTAGE की बात हो रही है इसलिए हम हंड्रेड लेट करके चल रहे हैं। तो हंड्रेड में twelve is to one by two percent ज़्यादा है फर्स्ट नंबर, तो फर्स्ट नंबर क्या हो जाएगा बेटा, वन हंड्रेड ट्वेल्व, मीन्स इसमें हमने क्या कर दिया, हंड्रेड ऐड कर दिया। कैसे क्या है, hundred plus twelve is to one by two. अब बहुत सारे बच्चे हैं पहले इसको ओपन करेंगे फिर एलसीएम लेंगे ना, ऐसे नहीं करना आपको। हंड्रेड प्लस ट्वेल्व क्या हो गया, one hundred twelve, one by two, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा भाई आपका, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव, तो कितना आ गया, वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहीं पे मैं इसलिए सोल्व कर रही हूँ कि ज़्यादातर क्वेश्चन आपका सोल्व है क्वेश्चन यहाँ पे हिंट में, इसलिए यहीं पे सोल्व करवा रही हूँ। तो one hundred twelve is to one by two first number ये हो गया भाई, hundred plus twelve is to one by two. Second number क्या हो गया, hundred plus twenty five means one twenty five, okay. अब आपको PERCENTAGE बतानी है तो जो रिक्वायर्ड PERCENTAGE वो क्या हो जाएगी, first number upon second number into hundred. First number क्या है आपका बेटा, वन हंड्रेड ट्वेल्व। अब आप इसको सोल्व कर लीजिए, सोल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू वन जा two, it means two hundred twenty four हो जाएगा, प्लस वन क्या आ जाएगा, two hundred twenty five by two upon क्या हो जाएगा भाई, सेकेंड नंबर क्या है आपका, one twenty five into hundred percent. Solve करेंगे तो फर्दर क्या आ जाएगा बच्चे, देखो अब ये जो थर्ड नंबर है आपका ये कहाँ पे जाएगा आपका, जो थर्ड नंबर है कहाँ पे जाएगा आपका, इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। इट मीन्स कैसे होगा फर्दर ये two hundred twenty five by two into one upon one twenty five into hundred percent आपका एज इट इज रहेगा। सोल्व करेंगे तो बच्चा क्या आ जाएगा आपका, यहाँ से कर लीजिए, फाइव टू जा टेन, फाइव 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 जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा फाइव नाइन जा। ठीक है, अब किससे करेंगे आप, टू रू फाइव जा टेन, जीरो जा जीरो, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव जीरो जा। इट मीन्स कितना आ गया आपका, नाइन्टी इंटू टेन, नाइन्टी नहीं नाइन इंटू टेन परसेंट, कितना आ गया भाई, नाइन्टी परसेंट। तो ये आपका क्या हो जाएगा सोल्यूशन। इट मीन्स जो फर्स्ट नंबर है वो सेकंड का कितना है, नाइन्टी परसेंट। यही आपको बताना था। मैं आपको कॉपी में भी सोल्व करा देती, लेकिन यहाँ पे हिंट में ऑलमोस्ट सोल्व ही था तो मैंने सोचा यहीं पे कर देते हैं। Okay, so now come to the question number four. Question number four क्या है बेटा, a person invest rupees eighty nine thousand eight hundred fifty six in mutual fund which is twenty six percent of his annual income. What is his monthly income. देखो मंथली इनकम बतानी है तो ये म्यूचुअल फंड जो दिया है ये आपको किस पे दिया है, ये म्यूचुअल फंड दिया है, इतना म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया, लेकिन यहाँ पे कंडीशन दी है कि जो ट्वेंटी सिक्स परसेंट है ना वो मंथली इनकम का नहीं है, वो किसका है, एनुअल इनकम का। इट मीन्स अगर मैं यहाँ से मुझे एनुअल इनकम पता चल जाए तो मैं मंथली इनकम फाइंड आउट कर सकती हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा बच्चे, लेट करके चलना पड़ेगा कि हमारी एनुअल इनकम क्या होगी। फिर आप उसका ट्वेंटी सिक्स परसेंट निकाल दोगे, इक्वल टू दिस हो जाएगा, और बाद में ट्वेल्व से डिवाइड कर दोगे। Okay, now come to the answer. Let question number four, answer क्या हो जाएगा बच्चा, हम लेट करके चल रहे हैं, let the annual income, annual income be X. ठीक है, हम एक्स लेट करके चल रहे हैं बच्चा। तो सेकंड क्या हो जाएगा, यहाँ पे दिया है कि जो पर्सन इन्वेस्ट कर रहा है, आप लिख सकते हो money invest by the person, कितना इन्वेस्ट किया है भाई, eighty nine thousand eight hundred fifty six, which is, which is twenty six percent of annual income, annual income ये क्वेश्चन में गिवन है। सो वी हैव क्या आ जाएगा भाई, एनुअल इनकम तो एक्स लेट करी है तो एक्स का ट्वेंटी सिक्स परसेंट निकालेंगे, इज इक्वल टू क्या आना चाहिए, eighty nine thousand eight hundred fifty six. That means अगर मैं इसको उस साइड लेके जाऊंगी राइट में तो ये क्या हो जाएगा बच्चा आपका, रेसिप्रोकल कर देंगे इसका, तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी सिक्स। अब आप इसको ट्वेंटी सिक्स से कैंसिल आउट करोगे तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चा, ट्वेंटी सिक्स से डायरेक्ट भी कर सकते हैं या फिर आप पहले थर्टीन से कर लीजिएगा। ठीक है, थर्टीन से करेंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ पे करेंगे तो कितना आ जाएगा, Six nine one two. Again आप इसको करोगे, टू से सोल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। इट मीन्स वैल्यू क्या आ जाएगी, three four five six into hundred. That means solve करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, लास्ट में टू जीरो लग जाएगी। इट मीन्स कितना आ गया भाई, three lakh forty five thousand six hundred. ये क्या आ गई आपकी एनुअल इनकम। क्या ही है ये आपकी एनुअल इनकम। लेकिन बात एनुअल इनकम की नहीं कर रहा, क्वेश्चन तो कर रहा है, आप उसको क्या बताइए, monthly income. So monthly income will be क्या हो जाएगी भाई, जो भी आपका अमाउंट आया है उसको डिवाइड कर देंगे किससे, ट्वेल्व से, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका twenty eight thousand eight hundred. That means क्या आ जाएगा twenty eight thousand eight hundred. Okay, so यहाँ पे जो मंथली इनकम होगी उस पर्सन की वो कितनी होगी, twenty eight thousand eight hundred. यही हमें क्वेश्चन में बताना था। आई होप आपको दोनों पार्ट समझ में आए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Till then take care, bye bye.